स्वागत है आप सबका New Zealand tour of Sri Lanka के अंदर। यह पहला ओडीआई मैच है जो खेला जाएगा डंबुला के ऊपर। मैच टाइमिंग है दोपहर के ढाई बजे। तो इस सीरीज के अंदर आपको दो बहुत बड़े प्लेयर्स खेलते हुए नहीं दिखेंगे। श्रीलंका की तरफ से वेनंदु असरंको का हैमस्ट्रिंग इंजरी हुई है और वो रूल्ड आउट है, उनको रिप्लेस कर रहे हैं लेग स्पिनर दुशन हेमंता। वही जो न्यूजीलैंड की टीम है, पिछले मैच के अंदर जिन्होंने हैट्रिक निकाली थी टी ट्वेंटी मैच में, लॉकी फर्गुसन, वो बाहर हुए हैं काफ इंजरी की वजह से, उनको रिप्लेस कर रहे हैं एडम मिलिन। तो देखते हैं सीरीज में क्या होता है। सबसे पहले सीरीज का हम फिक्चर देखते हैं। तीन मैचेस ओडीआई के हैं, दो मैचेस टी ट्वेंटी के हो चुके हैं जो सीरीज टाई हुई वन वन करके, दो ही मैचेस थे उस सीरीज के अंदर। अब ओडीआई है ना, ये पहला मैच डम्बुला के ऊपर है तेरह तारीख को, जो भी हम कवर कर रहे हैं। फिर सेकंड ओडीआई सत्रह तारीख को खेला जाएगा पालेगाले में, और थर्ड ओडीआई को उन्नीस तारीख को। तो देखते हैं सीरीज में होता है क्या। सारे मैचेस की आपको कवरेज इस चैनल के ऊपर देखने को मिलेगी। तो आप ये वीडियो देख क्यों रहे हैं? सबसे पहले मैं इस पिच के बारे में बात करूंगा। डम्बुला के ऊपर कई सालों बाद इंटरनेशनल क्रिकेट वापसी कर रही है। जी हाँ, छः सात साल हो चुके हैं यहाँ पे इंटरनेशनल क्रिकेट नहीं हुई रिसेंटली। तो यहाँ की कंडीशंस किस तरह से बिहेव करती है, कौन से प्लेयर्स को पिक करना है, इसके बारे में बात करूंगा। और जो श्रीलंका की टीम है तो किस तरह से ओडीआई सीरीज़ के अंदर प्लेयर्स को यूज़ करती है। हमने रिसेंटली यहाँ पे वेस्ट इंडीज़ आई थी, वो सीरीज़ कवर करी थी। उससे पहले India यहाँ पे दो जीरो से हारी थी श्रीलंका से, आपको याद होगा। बहुत बड़ा अपसेट था वो गौतम गंभीर की निगरानी के अंदर। तो बहुत सारे पॉइंट्स हैं, मजा आएगा इस मुकाबले के अंदर। एक तो ODI match, the real cricket है जिसको हम कहते हैं, जितना लंबा फॉर्मेट उतना रोमांचक मैच होता है मेरे हिसाब से। तो तो अब देखें, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, फ़ायदा क्या है। लाइनअप्स के बाद कोई भी अपडेट आएगी टेलीग्राम पे दे दूंगा। टेलीग्राम का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन और नीचे कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है, कहीं से भी ज्वाइन कर लेना, कमेंट या तो डिस्क्रिप्शन से। पिच रिपोर्ट देखते हैं तो रंगीरा डम्बुला इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम के ऊपर मैच है। रिसेंटली इस वन्यू के ऊपर कोलंबो वर्सेस जाफना का मैच हुआ था छह अक्टूबर 2024 को। जी हाँ, यहाँ पे डोमेस्टिक मैचेस होते हैं, जैसे अपने भारत के अंदर आपने सुना होगा विजय हजारे ट्रॉफी होती है, डोमेस्टिक पचास ओवर के मैचेस जो होते हैं ना। और न्यूजीलैंड के अंदर है फोर्ड ट्रॉफी, ऑस्ट्रेलिया में मार्च वनडे कप होता है, इंग्लैंड के अंदर रॉयल लंदन वनडे कप जिसमें पृथ्वी शॉ, अय्यर ये सब खेलने गए थे अभी। तो इस तरह से मैचेस होते हैं डोमेस्टिक। तो उस मैच में ना चार सौ तेरह बना था छः विकेट के नुकसान पे। चेसिंग टीम तीन सौ इक्कीस बनाती है, दो सौ पंद्रह बना एक मैच में जो सेकंड लास्ट था यहाँ पे, और चेसिंग टीम ने फोर्टी टू ओवर्स में चेस कर लिया। थ्री फिफ्टी नाइन बना, भाई साहब ये चेस हुआ है बाकायदा फोर्टी नाइन ओवर के अंदर एक विकेट से। तीन सौ दस बना, ये भी चेस हो गया। तो सीरियसली जो विकेट है ना, वैसे तो स्लो है जनरली जब हम यहाँ पे मैचेस देखते हैं, बट जो प्लेयर्स है वो स्टार्टिंग में पावर प्ले में विकेट नहीं फेंकते, तब भाई साहब यहाँ पे बहुत वैल्यू रहती है आपके लिए विद the bat. बस आपको पावर प्ले में विकेट संभाल के रखना है, स्पिन को अच्छे से खेलना है, रन से रन से यहाँ बनते हैं आमतौर पर। बट अभी फिलहाल मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि 250 एक एवरेज स्कोर होगा यहाँ। श्रीलंका 10 में से दो मैचेस यहाँ पे जीती है, रिकॉर्ड बेहद खराब रहा है। न्यूजीलैंड यहाँ पे 2013 में खेली थी और वहाँ इनको शिकस्त मिली थी। बैटिंग फर्स्ट एक, चेस करते हुए तीन मैचेस जीते गए हैं। अंडर द लाइट्स यहाँ पे बैटिंग करना ईजी रहता है, जितना मैंने ऑब्जर्व किया था इन वेन्यूज़ के ऊपर जो मैचेस हुए थे। जो पिछले चार मैचेस यहाँ हुए हैं, पेसर्स ने चौंतीस विकेट निकाला है, पहली पारी में अठारह, दूसरी पारी में सोलह, राइट आर्म पेसर चौंतीस, लेफ्ट आर्म पेसर का एक भी नहीं है। स्पिनर्स के इक्कीस विकेट थे, जो रिसेंटली यहाँ पे चार लिस्ट के मैचेस हुए हैं फिफ्टी ओवर के, पहली पारी में नौ, दूसरी पारी में बारह। ऑफ स्पिनर्स के नौ, लेग स्पिनर्स का पाँच, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स का सात विकेट है। और जो लास्ट मैच था कोलंबो जाफना का छः अक्टूबर को खेला गया था एक महीने पहले, दस विकेट पेस, पाँच विकेट वहाँ पे स्पिन का था। और जो विकेट है सेकंड टी ट्वेंटी में ऐसा दिखा था, ये सेकंड टी ट्वेंटी की पिच की फ़ोटो आप देखें, और ये फर्स्ट टी ट्वेंटी की पिच की फ़ोटो है, ये जो भी आपको दिख रही है। दो मैचेस यहाँ पर पहले हो चुके हैं टी ट्वेंटी सीरीज़ में, उसी वेन्यू के ऊपर मैच है। तो पिच रिपोर्ट का वेट कर लेना, मैं आपको फाइनल बता दूंगा पिच कैसी है। एंड uh, देखते हैं क्या होता है सीरीज़ के अंदर, मज़ा तो आएगा भाई सब भरपूर। एंड ये स्टेडियम का पूरा व्यू, डायमेंशंस होंगे यहाँ पे पैंसठ मीटर स्क्वायर, सामने सत्तर मीटर की बाउंड्री। हाँ, नॉर्मली स्टेडियम्स में ऐसा ही होता है, बट जो वेदर फोकास है ना थोड़ा सा निराश कर रहा है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, ये मैच स्टार्ट होगा दोपहर के दो ढाई बजे, दो बजे टॉस है, ढाई बजे मैच स्टार्ट होगा और उस टाइम बारिश के चांसेस है। जी हाँ, बारिश कब क्लियर होगी? ये बारिश स्टार्ट हो जाएगी एक बजे से मैच के बिल्डअप से, और ये चलेगी भाई साहब शाम के चार पाँच बजे तक। शाम को फिर जाके वेदर थोड़ा सा क्लियर होगा जो भी बीच में। तो ये जो मैच है ना स्मॉल लीग के लिए सही नहीं है, आप मिनी जेल टारगेट करना है इस गेम में, जो कॉन्टेस्ट होते हैं जिसमें बहुत सारे लोग खेलते हैं ऐसे वाले। ये आप स्कॉट देख सकते हो टीम न्यूज़ वाला। और दोनों टीम्स ने आपस में दो हज़ार तेईस उन्नीस के बीच में खेले हैं पाँच मैच, चार ज़ीरो से आ गया है न्यूजीलैंड की टीम, एक मैच नोट लड़ गया है। निशान मधुशंका मोस्टली ओपन करेंगे पथुम निशांका के साथ। इवन यहाँ पर आ सकते हैं जो क्रिकेटर हैं अभिषेक फर्नांडो, बट निशान मधुशंका ने बहुत अच्छा खेला था वेस्ट इंडीज़ के अगेंस्ट ओडीआई में। Kusal Mendis one down, Sadeera two down, फिर आपको यहाँ पे दिख जाएंगे असलंका, जनित लियानगे, कमिंडो मेंडिस, दुनित वेलालगे, महेश तीक्षणा, जैफरी वंडर से अशिता फर्नांडो। दुशन हेमंता भी खेल सकते हैं, अभिषेका फर्नांडो खेल सकते हैं, दो प्लेयर्स बहुत अच्छे हैं। बात करें न्यूजीलैंड की, हेनरी निकल्स मोस्टली ओपन करनी चाहिए विलियम के साथ, Mitchell one down, Mark Chapman, Glenn Phillips, Michael Bracewell, Josh Clarkson दिखेंगे, मिचेल सैटनर, जैक फ्लॉक्स आएंगे यहाँ पे, शोडी एडम मिलिन। अगर टीम को चेंज करना रहा तो क्या करेगी, डीन फैक्सक्रॉफ्ट बहुत अच्छा लिस्टे का प्लेयर है, पचास ओवर का, उसको खिला सकती है चैपमैन के बदले टॉप ऑर्डर में, वन डाउन मिचे फिर टू डाउन आ जाएंगे, तो ये हो सकता है। या फिर हैनरी निकल्स को वन डाउन खिला ले, किसी और से ओपन करा ले, ये भी पॉसिबल है। प्रथम निशांका तीन मैचेस हेड टू में खेल चुका अगेंस्ट न्यूजीलैंड, 68 रन से, बैटिंग फर्स्ट 57, दो चेस के ऊपर नौ। और ओवरऑल जब आप इसके ओडीआई नंबर्स देखते हो, बैटिंग फर्स्ट पैंतीस की एवरेज है, चेस के ऊपर इकसठ की एवरेज है। ओवरऑल इस वेन्यू पे तीन मैच खेला, चौहत्तर रन है, बारह बैटिंग फर्स्ट, इक्यावन नाबाद और ग्यारह चेस के ऊपर। रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा रहा है, बावन उन्नीस छप्पन उनचालीस चौवन ग्यारह पैंतालीस जीरो छप्पन। एक इम्पैक्ट क्रिकेटर है जो पूरे मैच के अंदर असर डालता है। निशान मधुष्का इस वेन्यू के ऊपर एक मैच खेल चुके हैं, चौदह रन चेस करते हुए, बट रिसेंट फॉर्म बहुत ही बढ़िया रहा है। अड़तीस उनहत्तर छप्पन इकतीस नवा छत्तीस पच्चीस अठारह स्टार्ट इसको हमेशा मिलता है। कुशाल मेंडिस सात मैच चौवालीस रन, इस प्लेयर के सात पारियों के अंदर चार डक है वर्सेस न्यूजीलैंड है। बट अभी आपको ध्यान देना है न्यूजीलैंड का रेगुलर बॉलिंग अटैक नहीं है, यहाँ पर आपको नहीं दिखेंगे ट्रेंट बोल्ट, टिम साउदी, ये जो नामी हस्ती हैं ये फास्ट बॉलर्स नहीं है, तो मेंडिस के लिए अच्छा हो सकता है ये टूर, ये स्टैट्स को इम्प्रूव कर सकते हैं। छः कैचेस पकड़ चुके हैं और श्रीलंका में आपको पता है कीपर से कितनी वैल्यू। लास्ट मैच के अंदर मिचे ने चार कैच एक स्टंपिंग ऐसे कुछ करी थी। Overall ODI career Kusal Mendis batting first अड़तीस, इसके ऊपर छब्बीस के एवरेज है। इस वेन्यू पे तेरह मैचेस खेल चुका है और मात्र दो अच्छी पारी है तेरह मैचेस में। सोचो टू फोर्टी फोर रन, पाँच कैचेस पकड़े हैं, मात्र उन्नीस के एवरेज, बैटिंग फर्स्ट चार एक एक सौ दो, बहुत अच्छी पारी। जीरो छत्तीस स्टार्ट लिया, तीन जीरो दो पे रन आउट, ग्यारह एक पे रन आउट, चेस पे चार इक्कीस फिफ्टी नाइन, तो दो अच्छी पारियाँ हैं इसकी। रिसेंट फॉर्म थोड़ा सा कंसर्न रहा है, देखते हैं क्या करेंगे। सदीरा एक बहुत ही तगड़े क्रिकेटर, एक रन एटीट्यूड के अंदर वेन्यू के ऊपर ग्यारह मैचों में दो सौ पैंसठ रन है, बहुत अच्छे नंबर्स रहे हैं चेस के ऊपर भाई के। बैटिंग फर्स्ट में खैर ज़्यादा मौका मिला भी नहीं है, दस एक एक इकतीस पे रन आउट, चेस पे बारह सत्तर उनचालीस एक सौ एक नाबाद। बैक कर सकते हो आप इस प्लेयर को, अच्छी फैंटेसी वैल्यू आपको दे सकता है। लास्ट ओडीआई जो सीरीज हुई थी ना, बहुत ही क्लासी शॉट्स मारे थे भाई ने। असालंका तीन मैचेस में छब्बीस रन, बैटिंग फर्स्ट नौ, चेस के ऊपर नौ आठ, बैटिंग फर्स्ट अड़तीस, चेस के ऊपर इसका ओडीआई करियर में पचपन की एवरेज है। वेन्यू के ऊपर पाँच मैच तीन सौ रन है। रिसेंटली जो यहाँ पे एक लास्ट मैच हुआ था ना छः अक्टूबर को, मैंने आपको बताया था ना पिच रिपोर्ट में कि यहाँ चार सौ बने थे उस मैच के अंदर। ये छः अक्टूबर कोलंबो वर्सेस जाफना चार सौ तेरह बनाया था, चार सौ तेरह में से दो सौ रन असलंका के थे उस मैच में। जी हाँ, असलंका ने उस मैच में दोहरा शतक जड़ा था। इस वजह से आप फॉर्म में भी देखोगे जो असलंका है उनके यहाँ दो सौ लिखा हुआ है लेटेस्ट फॉर्म में। वेन्यू के ऊपर पाँच मैच तीन सौ रन से, बैटिंग फर्स्ट पैंतीस जीरो बयालीस, चेस के ऊपर सत्रह, बैटिंग फर्स्ट में दोहरा शतक। कमाल के प्लेयर, छः विकेट है इनके इस वेन्यू के ऊपर, दो बार विकेट लेस गए। जैनित लियानगे पाँच मैचों में एक सौ चौहत्तर रन, बैटिंग फर्स्ट पंद्रह, चेस पे ग्यारह दो एक सौ तीस सोलह। टॉप ऑर्डर फ्लॉप होगा तो वैल्यू है इनकी। कमिंडो मेंडिस पाँच मैचेस में चौंसठ रन, ओडीआई सीरीज में लास्ट टाइम भी नीचे बैटिंग करी थी, यहाँ पे भी शायद नीचे बैटिंग करेंगे। दो मैचेस खेले बैटिंग करते हुए, ओवरऑल पाँच मैच है, बैटिंग दो मैच में इकतीस और चौंतीस किया है। वेलाल एक इंपॉर्टेंट एसेट, दो मैचेस में दो विकेट इक्कीस रन, बॉलिंग फर्स्ट करते हुए एक एक विकेट मिला था इसको। मैच सिक्स है ना, एक मैच में एक विकेट अड़तीस रन, वर्ल्ड कप वाले गेम में से अड़तीस की पारी खेली थी। वेन्यू के ऊपर एक विकेट है, बॉल फर्स्ट, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो वैल्यू दे ही देगा। जैफरी वंडरसे का तीन में दो विकेट है, बॉलिंग फर्स्ट दो में दो, बॉलिंग सेकंड एक मैच में जीरो विकेट। एक लेग स्पिनर जो अपने पीक में चल रहा है, बैक करिए, सात मैच में नौ विकेट्स।
बहुत अच्छा पिक हो सकता है ये। अशिता फर्नांडो छः मैचेस में सात विकेट है, बॉलिंग फर्स्ट चार में एक, बॉलिंग सेकंड दो में छः विकेट है। Pure hit the deck bowler जो चौथे पाँचवें स्टंप के आसपास लाइन डालता है, बीच में सरप्राइज बाउंसर डालता है। ठीक बॉलर है, या तो एक विकेट या विकेटलेस या फिर तीन विकेट, ऐसा इसका फॉर्मूला रहता है। दुशन हेमंता का तीन में तीन विकेट, सेवेंटी नाइन रन है, अच्छी बैटिंग करी लड़के ने। अवश्यका का आठ मैचेस में दो सौ छः रन है, सेवेंटी बैट नहीं खेला। दिलशान मधु मधुशंका नंबर दिए हैं। चमिंडू विक्रम सिंह वेन्यू पे खेल चुका है। मोहम्मद सिराज, हसरंगा भी खेलते हैं, मज़ा आता, डिफ़ॉल्ट कैप्टन भी होते। स्टार्टिंग और अशिता, और अगर इनको लगता है पेसर से नहीं गेंद करानी है, अशिता के साथ लियाना के आ सकते हैं या फिर थिक्शना को दे देंगे। डेथ में थिक्शना, अशिता फर्नांडो वेंडर से। हैनर निकल्स नौ मैचेस में दो सौ चौंसठ रन से सिक्सटी सिक्स की एवरेज अगेंस्ट दिस टीम, कमाल खेलते हैं ये। बीस चार नाबाद, दो पंद्रह पे रन आउट, बत्तीस एक सौ चौबीस नाबाद, चेस पे तेईस नाबाद, चौवालीस नाबाद। एक क्लासिकल बल्लेबाज है जो रिसेंट फॉर्म इनका ख़राब रहा है। ये खेल के आ रहे थे कैंटरबरी के लिए, फोर्थ ट्रॉफी आठ अठारह जीरो उन्नीस छः इस तरह से रहा था। बट देखते हैं क्या करते हैं ये। क्लासिकल बल्लेबाज जो विकेट जल्दी नहीं फेंकता, ये आपको ध्यान रखना है। टेक्निकल साउंड प्लेयर है, लाइक विल यंग, दो मैचेस में 112 रन है, बैटिंग फर्स्ट छब्बीस चेस पे eighty six not out. T twenty series में सबसे बेस्ट बैटर दिखा था ये, जिस टेक्निक से खेल रहा था। मिच है तीन दो जीरो बीस जीरो दो जीरो पाँच दस, ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस नहीं है, कीपिंग से वैल्यू मिलती है इनको। चैपमैन ने सात रन बनाया था हेड टू हेड में लास्ट टाइम और रन आउट हुए थे वहाँ ओडीआई के अंदर। फॉर्म एक आठ चौबीस चार बारह तेईस नाबाद तीस। ग्लेन फिलिप्स का दो मैचेस में छप्पन, बैटिंग फर्स्ट उनचालीस तेईस पे सत्रह नाबाद, फॉर्म चार रन तीन विकेट, तेरह रन एक विकेट, अड़तालीस रन दस run zero wicket. Michael Bracewell head to नहीं खेला, वेन्यू नहीं खेला, भरपूर वैल्यू दो प्लेयर से, चाहे ग्लेन फिलिप्स हो चाहे ब्रेसवेल हो चाहे सैटनर हो वहाँ नीचे, क्योंकि तीनों ना बैटिंग बॉलिंग करते हैं और स्पिनर्स है प्लस फैक्टर। क्लार्कसन चौबीस तीन दो रन दो विकेट ग्यारह रन एक विकेट, मिडल ऑर्डर का हार्ड हिटर बैटर है। हसरंगा की इस सीरीज में ना होने की जो फ़ायदा है ना जॉस क्लार्कसन उठा सकते हैं लेट हिटिंग करने में। सैटनर का सात मैच में चार विकेट है, फिफ्टी नाइन रन। यहाँ की कंडीशंस अलग है, आपको पता है श्रीलंका में मैच होते हैं तो कितने इंपॉर्टेंट होते हैं ये। जैक फॉक्स छः रन एक विकेट, सत्ताईस रन तीन विकेट। बॉलिंग फर्स्ट में तो आप इस प्लेयर को छोड़ ही नहीं सकते जिस फॉर्म में, बॉलिंग सेकंड में आप रिस्क ले सकते हो, बट फिलहाल बहुत अच्छा फॉर्म, बैटिंग करना जानते हैं। सोडी का आठ मैचों में नौ विकेट है, ये ओडीआई सीरीज थोड़ी सी बेहतर जा सकती है। हमने प्रेडिक्ट किया था कि टी ट्वेंटी सीरीज में कुछ नहीं करेगा और दोनों मैचेस में विकेटलेस। रीज़न आपको क्लियर पता था, समझदार आदमी उसको भी पता रहता है, और आप रेगुलर खेल रहे हो तो आपको भी पता होगा फैंटेसी में इतने सारे लेफ्टी बैटर्स मिडल ऑर्डर में, तो इस सोडी का वहाँ पे फेलियर लगभग तय ही था। बट यहाँ पे सदीरा राइटी हैं, लियाना के राइटी हैं, तो ये एक एडवांटेज मिल जाता है इस सोडी को, ये थोड़ा सा फ़ायदेमंद रह सकता है इस भाई के लिए। और दो बार विकेटलेस गया ये, दो बार आएगा, ठीक है, एक बार बॉलिंग फर्स्ट एक बार बॉलिंग सेकंड, आठ मैचेस खेल के।
एडम मिलिन बारह मैचेस में दस विकेट, बॉलिंग फर्स्ट छः मैच है, बॉलिंग सेकंड पाँच मैच में चार विकेट, ग्यारह इनिंग्स में बॉलिंग कराई है, fifty five run, express pace bowler, मेरे लिए एक हाई क्वालिटी प्लेयर जो मैं टीम में रखूंगा। फर्गूसन खेलते और मजा आता। डीन फैक्सक्रॉफ्ट फॉर्म अच्छा रहा है, पार्ट टाइम ऑफ स्पिनर भी है, ये एक और वैल्यू है। Tim Robinson nothing special, Nathan Smith एक अच्छा बॉलर है, जैकब डफी अच्छी बॉल डाल लेते हैं। तो नई गेंद जैक फ्लॉक्स एडम मिलिन, पहला चेंज सैटनर हो सकता है, डेथर में फ्लॉक्स आएंगे एडम मिलिन इस जोड़ी। मैचअप्स देखते हैं। पैथुम निशांका के खिलाफ ग्लेन फिलिप्स दो बॉल एक रन एक बार आउट किया है। एडम मिलिन ने इसको बारह बॉल में बारह रन दे के तीन पारी में दो बार आउट किया है। जैक फॉक्स ने इसको बारह बॉल बारह रन दो इनिंग्स में एक बार आउट किया है। कुशाल मेंडिस वर्सेस, ये क्या कर दिया मेरे डिजाइनर ने, तो यहाँ पे हमने अपडेट किया है। कुशाल मेंडिस का जो मैच है अगेंस्ट इस सूड़ी है, पांच इनिंग्स में दो डिसमिसल्स है, सैंतीस गेंदों के अंदर चौबीस रन है। जुकाम लग रखी है इसलिए भाई साहब थोड़ा सा सांस लेने में दिक्कत हो रही है, जो आपको दिख रहा होगा उसके लिए क्षमा चाहता हूँ मैं। सैटनर वर्सेस कुशाल मेंडिस, चार इनिंग्स में दो डिसमिसल्स, उन्नीस बॉलों में पंद्रह रन है। एंड फिर आते हैं यहाँ पे Kamindu Mendis versus Ferguson, Glenn Phillips एक एक बार आउट किया। असलंका वर्सेस एडम मिलिन, आठ बॉल चौदह रन तीन इनिंग्स में एक डिसमिसल्स है। हसरंगा तो खैर क्या ही खेलेंगे अभी, ये देख लो यार। अभिषेक फर्नांडो ओपन करने आ सकते हैं वर्सेस सैटनर, छब्बीस गेंद इक्कीस रन तीन इनिंग्स में एक बार आउट हो चुके हैं। ये बात करते हैं हम जरा विलियन की वर्सेस असरंगा तीक्षणा, बारह बॉल ग्यारह रन दो इनिंग्स में एक बार आउट किया। और मिच्छे वर्सेस असरंगा, चार बॉल एक run. Mark Chapman versus Hasaranga, Glenn Phillips versus Hasaranga छः में तीन, मधुशंका ने इसको तीन इनिंग्स में एक बार आउट किया है। ब्रेसवेल वर्सेस, मतलब असरंगा का ही मैचअप था नॉर्मली, एक तो कितनी फ्रेंचाइज खेलना प्लस फिर इंटरनेशनल मैचेस खेलना, वही बाहर हो गया, तो एक बहुत बड़ा झटका लगा है श्रीलंका को। मिचेल सैटनर और जिस फॉर्म में चल रही है ना टीम न्यूजीलैंड की, भाई साहब कुछ भी कर सकती है। तो देखते हैं यहाँ पे सीरीज़ ना जीत जाए। इनकी जो हैप्पीनेस लेवल चल रहा है ना अभी बहुत हाई चल रहा है, पीक पे चल रहा है। Santner versus Hasaranga, Robinson versus Wellalage, दो बॉल जीरो रन एक इनिंग्स में एक बार आउट किया है। तो वैसे आप साइन अप कर लेना विजन के ऊपर, मैं खुद यहाँ पे स्मॉल लीग आपको खेलता दिखूंगा। One of the best application, refer code Stats Guruji link नीचे दिया हुआ है। कॉमन कैप्टन सैटनर, ब्रेसवेल, अलग जाना तो ग्लेन फिलिप्स से वेलालगे भी एक बहुत अच्छे पिक हो सकता है, जिन्होंने इंडिया को ट्रबल किया था, इवन कई टीम्स को ट्रबल करते हैं जब ओडीआई मैचेस होते हैं, और बैटिंग से उनके पास बहुत वैल्यू है फैंटेसी में। कमिंडो मेंडिस को ट्राई कर सकते हो। रिस्क ये है कि इस मैच में बैटिंग ऑर्डर बहुत नीचे रहेगा, सच्चाई बताऊँ तो मैं तो उसको काउंट मत करो यार। निशांका एक अच्छा पिक रह सकता है मिनी जीएल के अंदर। टीम बना ले फटाफट बिना देरी करे। तो कीपिंग में चलते हैं सबसे पहले कुशाल मेंडिस, आई थिंक अच्छे पिक है, बस वो ये कि नंबर्स पहले ख़राब रहे हैं, बट मैं उसके अगेंस्ट जा रहा हूँ कि यार अच्छा करे, बट पहले मैं प्रीफर करूँगा ऑलराउंडर सैटनर, वेलालगे, कमिंडो मेंडिस देखते हैं लास्ट में। ब्रेसवेल को लीजिए, ग्लेन फिलिप्स आई थिंक यहाँ है, ग्लेन फिलिप्स ले लीजिए। असलंका को भी मैं ले लेता हूँ यहाँ से। असलंका की वैल्यू यार बॉलिंग करा सकता है और भरोसा नहीं है, सात आठ ओवर डाल जाएगा, कोई गारंटी नहीं है इस बंदे की। और बैटिंग से तो वैल्यू है ही। नंबर पाँच पे खेलते हैं, टी ट्वेंटी चाहे ओडीआई हो। ठीक से ना और जैफरी वंडर से मस्त पिक है। एडम मिल्ने मेरे को बहुत पसंद है, जिस स्टाइल के बॉलर है इनके पास शेयर पेस, आप चाहे तो सोडी को बैक कर सकते हो, या फिर आपके पास जैक फ्लॉक्स का ऑप्शन है जो बहुत अच्छा बॉलर है। तो वन साइडेड सीरीज़ नहीं होगी इसमें, न्यूजीलैंड आपको टक्कर देती हुई दिख सकती है। Will young एक क्लासिकल बल्लेबाज जिसको बैक कर सकते हैं आप। अब आपके पास एक ही प्लेयर की जगह आप पेंडिस को ले लेते हो तो आप या तो फिर सदीरा लीजिए या फिर Will young लीजिए, हेनरी निकल्स को भी रोटेट कर सकते हो कुछ टीम्स में, या फिर आपके पास ऑप्शन होगा इस गेम में, मैं आपको ऑप्शंस दे रहा हूँ बस। इसमें सोडी ट्राइबल प्लेयर है, सेकंड इनिंग्स में ट्राई कर सकते हो, सोडी को विकेट्स निकाल के दे सकता है, ये बैटिंग भी कर लेता है, तो देख लेना यार। Sadeera, Will Young, Henry Nicholls, Mendis भी ठीक है, बट मैं भी आपके पास ऐसे पिक लेना चाहता हूँ जो कंफर्म पॉइंट दे जाए। जैक फ्लॉस लगभग कंफर्म पॉइंट्स दे ही जाता है तो उसको मैं ले लेता हूँ। और कैप्टनसी में मेरे पास बहुत बढ़िया ऑप्शन रहेगा इस गेम में, Mitchell Santner, Michael Bracewell, Glenn Phillips एक स्टाइलिश क्रिकेटर है इस गेम में, असरंगा नहीं है और अच्छे पॉइंट दे सकते हैं ये ग्लेन फिलिप्स। तो टीम बन चुकी है, देखते रहिए Stats Guruji. ब्रेसवेल को आप कैप्टन कर सकते हैं डायरेक्टली, दिक्कत नहीं होगी अगर इसका बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा ऊपर है ना, अच्छा रहा ब्रेसवेल का तो सीधा कैप्टन। देखते रहिए Stats Guruji. See soon, love you, मिलते हैं। या वेलालगे को भी आप ट्राई कर सकते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन। जय हिंद।